Hello friends, a warm welcome. I am Vikas Bhardwaj, welcome to UnSarkari। और इस सीरीज में आज हम उसी तरह चर्चा करेंगे जिस तरह से हम करते आए हैं, taking up very crucial and important developments for the prelims, mains and also for different optional subjects, जहां पर यहाँ पर भी रेलेवेंट आइडिया हो सकते हैं। मुझसे पूछा गया कि सर आप जो है डायरेक्ट आंसर क्यों नहीं बता देते, बहुत सारी क्वेरीज आती हैं, बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं। मेरा कहना यह है कि आप जब तक खुद जागना नहीं सीखेंगे तब तक शायद बहुत मुश्किल है कि आप जल्दी से चीजें कर पाएं। Definitely we should be fast, but we should not be so fast that we are missing out on right essence. That is why video को एक बार देखिए, वीडियो को दो बार देखिए, रोक कर देखिए, समझ कर देखिए, लेकिन कैजुअली मत देखिए। खुश होकर करिए, पॉइंट्स बनाइए, पीडीएफ जो साथ में अटैच होता है उसको देखिए और रेलेवेंट क्वेश्चंस पे सोचना सीखिए। We do provide different kind of courses and programs, उसके लिए you can always get back to us, you can always email and contact us. साथ साथ में please do not forget to like, share, subscribe and also, uh, promote our channel because we are trying to bring you the best. तो अगर मैं बात करूं अभी पिछले कुछ दिनों की, तो बात करते हैं Ram Manohar Lohiya साहब की। Ram Manohar Lohiya सर जो फ्लैग बेयरर थे, टॉर्च बेयरर थे, एग्रेरियन अगर मैं कहूँ मूवमेंट्स में इंडिया की, उनका बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। सोशल जस्टिस के आइडियाज़ को आगे लाने में बहुत योगदान है। सोशल, socialism, इंडियन socialism अगर मैं कहूँ तो उसमें बहुत बड़ा योगदान है। इंडियन socialism को ग्रास रूट और एग्रेरियन पॉलिटिक्स और साथ में बैकवर्ड क्लासेस को आगे लेके आने में भी Ram Manohar Lohiya सर का बहुत इंपॉर्टेंट योगदान है। Till 1967 he was completely devoted himself and active in the political scenario of India. लेकिन अगर हम बैक में जाएं तो he was an ardent follower of Mahatma Gandhi ji. Even उन्होंने अपनी पीएचडी की जो थीसिस की थी Berlin से की थी, जिसका टाइटल था, you know, title if I recall exactly, तो उनका टाइटल था it was to do with the taxation, salt taxation in India, जो कि उन्होंने 1933 में की थी। बाद में वो कांग्रेस socialist party के एक्टिव फाउंडर थे and he played a very important role in bringing the idea, जैसे मैंने आपसे बोला, to bring the idea of socialism of Indian kind, जिसमें उन्होंने कास्ट को, क्लास को, सारी कॉन्शियसनेस को समझा और उसको वो आगे लेके आए। भारतीय समाजवाद की वो प्रेरणा थे, इसीलिए उन्होंने Sapt kranti की बात की। ओके, Sapt kranti पीटी के लिए ध्यान रखिएगा। Sapt kranti 1952 में पंच मढ़ी में उन्होंने ये आइडिया दिया और उसमें उन्होंने सेवन रेवोल्यूशन, जिसमें gender equality, political economic opportunity, eradication of caste, rational, regional bias और जो, जो हम ये जो कलर बायस होता है, जो हम रंग भेद नीति की बात करते हैं, इसके अगेंस्ट, फॉरेन डोमिनेशन के अगेंस्ट उन्होंने बात की। और साथ में उन्होंने मोस्ट इंपॉर्टेंटली आज के समय के लिए जो बात की वो कि इनइक्वलिटी जो प्राइवेट कैपिटल की वजह से है या फिर आपकी प्राइवेट लाइफ में जो इंटरफेरेंस है, इन चीजों को उन्होंने बहुत तरीके से नकारा। साथ साथ में वो गांधीयन आइडिया से तो बहुत इंस्पायर थे, लेकिन 1962 के आसपास तक वो कांग्रेस के आइडिया से, उनके आइडियोलॉजी से बिल्कुल निराश हो गए। That is why he you know he helped in coming up together of all political parties which were not Congress.
भारतीय जनसंघ भी उसमें आ जाएगा। तो लोहिया पहले लीडर थे जिन्होंने भारतीय समाजवाद को एक रूप दिया, भारतीय समाजवाद को एक परिकाष्ठा, एक पूरा संपूर्ण साचा देने की कोशिश की। इसीलिए लोहिया सर के जो फॉलोअर्स थे, रामविलास पासवान जी, लालू प्रसाद यादव सर, नीतीश कुमार सर और इवन मुलायम सिंह यादव सर जो हैं, इन्होंने जितना ज़बरदस्त कंट्रीब्यूशन किया उसके लिए आप सोच सकते हैं कि किस तरीके की उन्होंने आइडियाज़ को प्रमोट किया होगा। So this is just just I wanted to share with you one point जिसके लिए मुझे लग रहा था कि भाई एक मैं ऐसी बात की चर्चा करूं शुरू में जो आपको हेल्प करे एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से चीज़ों को देखने में, because it is not about collection of facts, it is about raising the bar, it is about being practical, it is about understanding the situation and acting accordingly, which never comes within a day. So let's start and understand कि इंडियन एक्सप्रेस newspaper में आज क्या आया, ताकि हम उसको देख सकें और अपने की एलिमेंट्स को ले सकें। अगर हम बात करते हैं कि भाई जो नए डेवलपमेंट्स हो रहे हैं, जो पुरानी स्टोरीज जो चल रही हैं, उसके अंदर तो आपको की पॉइंट्स को देखना पड़ेगा और देखने के साथ साथ आपको समझना पड़ेगा कि कैसे उनको लेके चले। For example, submarine launched ballistic missile S L B M, तो सिग्निफिकेंट है एस एल बी एम का लॉन्च करना। Strategic strike nuclear submarine Arihant जो है उसने लॉन्च किया, तो आपको पता होना चाहिए अरिहंत क्या है। फिर आपको पता होना चाहिए कि ए, इंडिया का जो nuclear doctrine है वो क्या है। आपको पता होना चाहिए इंडिया की जो न्यूक्लियर स्ट्रैटेजी है वो क्या है। सो लैंड से, एयर से, सी से क्या इंडिया के पास न्यूक्लियर पावर है, क्या इंडिया एक न्यूक्लियर ट्रायड है, और मोस्ट इंपॉर्टेंटली इंडिया का नो फर्स्ट यूज पॉलिसी क्या है। इन सब एलिमेंट्स को आप खुद देखिए, खुद समझिए और फिर आप मुझसे चर्चा कर सकते हैं, फिर आप मुझसे पूछ सकते हैं। क्योंकि जब तक आप खुद नहीं समझेंगे, खुद नहीं ढूंढेंगे, उसको जल्दी से देख कर नहीं लाएंगे, तो आपकी जो सोचने समझने की या करने की क्षमता है वो आई डू नॉट थिंक कि वो कंप्लीटली डेवलप हो जाएगी। अदरवाइज ऑल्सो आप जस्ट गूगल करेंगे तो आपको बहुत कुछ मिलेगा। मेरा काम है हज़ार चीज़ों में से आपको वो काम की चीज़ें बताना जिनको शायद पहुंचने में, जिस हद तक आपको सोचने में हो सकता है कि कुछ समय लग सकता है। अब मैं बात करता हूं दूसरी इंपॉर्टेंट बात की, Electoral bonds की। तो सरकार का कहना है electoral bonds are completely transparent. वो जो है एक मेथडोलॉजी है जिसके द्वारा पैसा रिसीव किया जाता है और कोई भी ब्लैक मनी इसमें नहीं आ सकती, अनअकाउंटेड मनी नहीं आ सकती। It is the most transparent system, ऐसा कहना है। जबकि कपिल सिब्बल साहब का कहना था कि free and fair election basic feature है constitution का, लेकिन ये पता ही नहीं कि भाई फंडिंग कौन कर रहा है पार्टी को, तो ये फ्री एंड फेयर इलेक्शंस के अगेंस्ट है। सो, सरकार का कहना है कि यदि आप कहते हैं इससे डेमोक्रेसी पर फर्क पड़ता है तो भाई हम नहीं मानते ऐसा। तो question of electoral bonds, whether political parties उनको आरटीआई में आना चाहिए नहीं आना चाहिए, और फिर जो है रेट्रोस्पेक्टिव अमेंडमेंट जो हुए फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट को, कि जिसमें कहा गया कि जो फॉरेन सब्सिडरीज हैं कंपनीज की वो फॉरेन सोर्स नहीं मानी जाएंगी ताकि वो भी पॉलिटिकल पार्टीज को डोनेशन दे सकें, पब्लिक सर्वेंट भी इससे जुड़े हुए हैं। तो अब इन चीज़ों के लिए समझने की बात है कि ये किस एंगल से आप इसको देखेंगे कि अमेंडमेंट जो है वो money bill के थ्रू हुआ तो इसमें राज्यसभा के अप्रूवल की भी ज़रूरत नहीं थी, तो क्या ये सही बात है क्या क्या नहीं है। तो इसीलिए इंटरप्रिटेशन है constitution का कि नहीं है वो तो हर चीज़ में आ सकता है। और दूसरी बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट में जो सॉलिसिटर जनरल है उनका स्टैंड क्या है। So this is an ongoing process, this is a debate जिसको आप एथिक्स में लेके आ सकते हो, जिसको आप एसे में लेके आ सकते हो, और ऑब्वियसली जनरल स्टडीज पेपर टू के क्वेश्चंस में तो आप लेके आ ही सकते हो, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। मणिपुर का कहना है कि उनको कोई बेनिफिट नहीं मिलने चाहिए जॉब का जिनके चार से ज़्यादा बच्चे हैं। तो अब ये जो है पॉपुलेशन, स्टेट पॉपुलेशन कमीशन भी वहाँ आ रहा है, ये कि ऑर्डिनेंस लेके आए हैं ये। तो आप इस बारे में क्या सोचते हैं, आप क्या सोचते हैं कि ऐसा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, और एक्चुअली में क्या होना चाहिए, उससे आपका थिंकिंग टेम्पलेट बन जाएगा, उससे आपका थिंकिंग टेम्पलेट बनेगा, that is really going to help you in understanding what is requirement of the exam. कैसे आप सिलेबस के जो टॉपिक्स हैं, जनरल स्टडीज पेपर थ्री का ये टॉपिक बनता है, उसको आप कैसे डायरेक्टली कवर कर लेंगे, पेपर टू के टॉपिक को भी आप कवर कर लेंगे। हम आगे चलते हैं और देखते हैं कि और हम क्या रेलेवेंट चीज को उठा सकते हैं, सो that you know NGT bar bar newspaper में आता है, तो आपको पता होना चाहिए कि NGT पीटी के एंगल से अगर मैं बात करूं तो NGT की ब्रांचेज आपको पता होनी चाहिए अगर है कि नहीं है, NGT बना कैसे, और NGT ने अगर 500 करोड़ का फाइन कर्नाटका गवर्नमेंट पे लगाया है बेंगलुरु लेक को प्रोटेक्ट ना करने के कारण, तो आपको सोचना है कि लेक आखिर प्रोटेक्ट हो कैसे सकता था। जो लेक है उसके अंदर सीवरेज का वाटर आ गया है, सीवरेज रॉ सीवरेज आ गया है, इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स भी आ गई हैं, सीपीसीबी या फिर जो है Karnataka state pollution control board हो गया, या फिर इन्वायरमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट अथॉरिटी का साल आपको पता होना चाहिए, National wetland authority का आपको डोमेन पता होना चाहिए, आपको उसकी मिनिस्ट्री पता होनी चाहिए, आपको उसका you know जो कहाँ पर लोकेटेड है ये भी आपको पता होना चाहिए, Indian Institute of Science Bengaluru का आपको पता होना चाहिए, स्टेट इन्वायरमेंट इम्पैक्ट अथॉरिटी तो खैर उसके अंडर में आ जाता है, लेकिन ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। और साथ में आपको आइडिया होना चाहिए कि ये सारे के सारे जब जो लीडिंग इंस्टीट्यूशन तो जब ये एक साथ आते हैं तो कैसे चीज़ें चेंज होती हैं, तो ये क्यों नहीं हुई अब तक और अब तक क्या होना चाहिए। Because solid waste management rule जो 2000, अ, मतलब 2010 के बाद जो हमारे आए, वेस्ट डिस्पोजल की बात भी आपको देखनी पड़ेगी। इवन वेस्ट सेग्रीगेशन के ऊपर भी पीटी के क्वेश्चन आ चुके हैं कि आप वेस्ट को कैसे सेग्रीगेट करते हैं। gujarat में 5th एयर एयरबेस होने जा रही है, आपको पता होना चाहिए कि वडोदरा, जामनगर, भुज और नलिया।
कच्छ डिस्ट्रिक्ट में है नलिया, तो भुज भी है साथ में। तो यहाँ पर जो है अभी एयर बेसिस हैं। और दीसा, ये जो है इंडो पाकिस्तान बॉर्डर के नज़दीक है दीसा, वहाँ पर भी एक एयरफोर्स बेस बनने जा रही है। तो आपको एग्जैक्ट लोकेशंस पता हो, मैप पे मार्क करने के लिए नहीं, फिर ज्योग्राफी ऑप्शनल नहीं है तो मैप पे मार्क करना नहीं पड़ेगा। अदरवाइज जो भी मैं जगह के नाम बताता हूँ वो पीटी के अंदर तो नहीं, लेकिन mains एग्जामिनेशन में ज्योग्राफी ऑप्शनल में आएंगे ही आएंगे। तो GSLV Mk3 Mark 3, GSLV Mark 3, तो आपको पता होना चाहिए GSLV Mark 3 का रोल क्या है, हैवीएस्ट रॉकेट कौन सा है, और GSLV Mark 3 आखिर किस पर्पस के लिए आता है। और, और इसरो का एक कॉन्सेप्ट है, एक टॉपिक है जिस पे हम कभी चर्चा कर सकते हैं कि रीयूजेबल व्हीकल्स की बनाने की बात हो रही है, तो वो भी हम देखेंगे कि वो आखिर किस तरीके से है, किस एंगल से है और उससे इम्पैक्ट क्या होता है, क्योंकि that is going to be very very important for understanding. अगर मैं बात करूं कि भाई जो आज का कोट है कि in levying taxes and in shearing sheep, यानी यानी आप भेड़ के बाल काटने की बात करें या टैक्स लगाने की बात करें, वहां पर रुक जाना चाहिए जहां पे खाल उतरने लगे। So obviously government of India is taking such policies. हमें देखना है कि वो किस तरीके से कर रही हैं। आपको इन्फ्लेशन के एंगल से सोचना है, आपको ग्रोथ uh, के एंगल से देखना है, आपको प्राइसेस के एंगल से देखना है, आपको जियो स्ट्रेटजी के एंगल से देखना है, आपको जीएसटी के एंगल से देखना है, जहां 5% और 18% की बात हो रही है। मैंने ऑलरेडी अपने लास्ट लेक्चर में ये बात आपसे डिस्कस की थी, तो प्लीज लुक इनटू it. अब मैं बात करता हूँ China की। तो China में जो नेशनल सिक्योरिटी जो, जो बात हो रही है कि China एक national security state के रूप में इमर्ज होगा। national security state का अर्थ है कि अपनी सिक्योरिटी के लिए, अपनी क्षमताओं को प्रदर्शित करने के लिए, अपनी बातों को आगे रखने के लिए, अपनी हेजीमोनी को बढ़ाने के लिए China कुछ भी कर सकता है। कुछ भी कर सकता है मतलब China ताइवान को अटैक करके ताइ-, ताइवान को लेना चाहेगा, क्योंकि यूएस डॉलर 18 ट्रिलियन की economy जिसकी हो और साथ में इतनी बड़ी पॉपुलेशन हो और एक फॉर्मिडेबल मिलिट्री हो, तो China के झुकने का कोई सवाल ही नहीं बनता है। हम लगातार चर्चा कर रहे हैं कि कैसे इंडिया जो है इन बातों को देखता है, जैसे इंडिया चाहता है कि ये समझना कि इसको टैकल कैसे किया जाए, और यूएस तो इनफैक्ट टेक्नोलॉजिकल बैरियर्स को लगाने की बात भी कर रहा है, लेकिन इससे इंडिया को भी सावधान रहने की ज़रूरत है कि how China has to be tackled और कैसे हम China की आइडियाज़ और जो आइडेंटिटी है उसको हम कैसे समझेंगे लॉन्ग टर्म में। लेकिन आपको क्या पीटी के एंगल से पता होना चाहिए, Mao Zedong की पॉलिसी आपको पता होनी चाहिए, आपको आ, माओ सेतुंग जैसा मैंने कहा, डेंग जियापिंग की आपको पॉलिसी पता होनी चाहिए, साथ में आपको China की मेन सिटीज पता होनी चाहिए, साथ में आपको China की मेन रिवर्स पता होने चाहिए, और आपको पता होना चाहिए कि पीटी के एंगल से China के जो इंपॉर्टेंट पोर्ट्स हैं कौन से कोस्ट के ऊपर हैं, ये आपको पता होना चाहिए। और इंडिया China का जो बॉर्डर डिस्प्यूट के जो जोग्राफिकल लोकेशंस है वो भी आपको अच्छे से पता होनी चाहिए, क्योंकि इन पर क्वेश्चन आना बनता ही बनता है।
दूसरा मैं अगर बात करूं आज ही के पेपर से, ये मैं ऑलरेडी आपसे बात कर चुका हूं, जो, अ, जीएसटी 5 और 15% 18% की बात है, तो उसमें आप एडमिनिस्ट्रेटिव एक्यूमेन देखिए तो देखेंगे आप रिलीजियस जो आइटम्स हैं उनके ऊपर 0% जीएसटी है, लेकिन पराठे के ऊपर 18% है और रोटी के ऊपर 5% है। तो वो देखने वाली बातें हैं, वो समझने वाली बातें हैं, वो आप लॉजिकली सोचेंगे तो आई होप आपको समझ में आएगा। अगर आपको नहीं आता तो do get back to me and ask me, I am try to help you. दूसरा अगर मैं बात करूं, अगर क्रिटिकल एंगल से, जो इतना क्रिटिकल देखने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी अगर ब्रॉड रोशनल एंगल से देखूं तो आप पहली बात तो आपको पता होना चाहिए कौन से ऐसे 3-4 बिल आए हैं सरकार के जो अभी तक लागू तो नहीं हुए लेकिन जिनके द्वारा digital economy को डिफाइन किया जा रहा है। सबसे पहली बात करते हैं ड्राफ्ट Telecom bill की, जो मैं पहले भी बात कर चुका हूं। तो ड्राफ्ट Telecom bill में अगर आप OTT को लेके आने की बात करते हो तो OTT आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए, OTT को टेलीकॉम की तरह क्या रेगुलेट किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता। दूसरी बात होती है डेटा प्रोटेक्शन बिल की। डेटा प्रोटेक्शन बिल के अंदर आपको देखना पड़ेगा कि क्या आपकी जो आपका सेंसिटिव डेटा है वो भी यहीं पे स्टोर होगा, क्या आपका जो, अ, फॉरेन कंपनीज का जो इन्वॉल्वमेंट हो कैसे आप कंट्रोल और कम करोगे। तीसरा अगर आप बोलेंगे कि एक ई कॉमर्स की बात करें तो ई कॉमर्स के अंदर भी बात की जा रही है कि भाई जो है सेल, जैसे हम big big billions day sale और जो हम बात करते हैं, अ, दिवाली सेल, इनके द्वारा आप ई कॉमर्स बिहीमोथ्स को, e commerce companies like Amazon, Flipkart, इनको आप कंट्रोल करने की बात करते हैं। उसमें इंडियंस है नहीं, फिलहाल इंडियन कंपटीशन नहीं है, रिलायंस की तरफ से बढ़ रहा है। ऐसे ही आप बात करते हैं डिजिटल इकोसिस्टम के अंदर एक कंपनी को प्रमोट करने के लिए, जैसे आप चाहते हैं कि भाई यूपीआई के अंदर गूगल पे या पेटीएम या फिर किसी का भी शेयर कितना होना चाहिए, तो उसको आप कम करना चाहते हैं। लेकिन यूपीआई तो वैसे भी इंटरफेस वो बैरियर फ्री है, वो, वो इंटरपोर्टेबल है। आप गूगल पे कर लो, आप मोबीक्विक कर लो, आप फोन पे कर लो, तो उसमें सरकार चाहती क्या है, उसमें सरकार लेवल प्लेइंग फील्ड के नाम पर आखिर किसी को सपोर्ट तो नहीं करना चाहती। और दूसरा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इतनी क्लियर ही नहीं है कि वो किस चीज की बात कर रही है। इंडियन फर्म आप मानते किसको, इंडियन फर्म क्या आप उसको मानते हो जो कंपनी इंडियन ओरिजिन की है लेकिन उसके मेजोरिटी ऑफ शेयर्स जो है वो फॉरेन इन्वेस्टर्स के पास है, या ऐसी कंपनी जो इंडियन ओरिजिन की तो है लेकिन उसे फॉरेन प्लेयर ने एक्वायर कर लिया है, या फिर ऐसी कि जिसके अंदर जो है सिग्निफिकेंट फंडिंग जो है फॉरेन प्लेयर की आ रही है जैसे व्हाट्सएप कर रहा है, या फिर ऐसा कि इंडियन प्रमोटर्स किसी कंपनी को प्रमोट कर रहे हैं लेकिन मेजोरिटी ओनरशिप उसके पास है लेकिन माइनॉरिटी फॉरेन के पास है, और या फिर ऐसी कि कोई fully funded Indian, Indian origin company है या इंडियन कंपनी है, इंडियन कंपनी लेकिन वो किसी फॉरेन कंपनी की सब्सिडरी है। तो यहाँ पर भी हम क्लियर नहीं है, लेकिन ऐसी जो लाइंस खींची जा रही हैं उससे आप ये कह सकते हैं कि कुल मिला के मार्केट या कुल मिला के जो एकदम ओपन फ्री होता है वो चीज़ दिखाई नहीं दे रही है। Industrial policy, ease of doing business, ऐसी चीज़ों को प्रमोट करना चाहिए। mains के एंगल से मैं आपको बता रहा हूँ, जब हम इंक्लूसिव ग्रोथ की बात करते हैं, अगर आप ऐसा कोई भी एलिमेंट लेके आ गए या कोई भी आप टेक्निकल एस्पेक्ट से कोई चीज़ को समझा पाए तो फिर आपके मार्क्स ज़्यादा आने निश्चित हैं।
दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ने थोड़े टाइम पहले हमने बात की थी कि उन्होंने कहा है कि भाई, अ, MTP, medical termination of pregnancy में 24 वीक्स और साथ में उन्होंने किसी भी तरह कोई भी मैरिड अनमैरिड सब तरह की वुमन की उन्होंने बात की कि सबको अलाउड है, सबको मिलना चाहिए। तो इसका मतलब है कि हमारा सुप्रीम कोर्ट जो है विलिंग है इस बात के लिए कि जो सोशल रियलिटीज अभी आ रही हैं, जो सोशल चेंजेस अभी आ रहे हैं, उनके अंडरस्टैंड करते हुए उनको कॉन्स्टिट्यूशनल ऑब्लिगेशन, उनको, अ, एक ब्रॉडर व्यू से supreme court is looking at it. So that is why जो रिलेशनशिप्स हैं, फैमिलीज हैं, उनको वो देख रहा है, उनकी रियलिटीज को लेके आ रहे हैं। तो इसीलिए कहते हैं हमारा constitution क्या बन गया, ट्रांसफॉर्मेटिव constitution. हम कहते हैं our constitution is not static, अरे our constitution is transformative in nature. Word use तो करके देखो, आपका मार्क्स का स्कोप बढ़ जाएगा। अगर मैं इसी तरह से आगे चलूं और मैं देखूं कि भाई और पीटी या mains के लिए कौन सा फैक्ट है, जैसे अभी मैंने जो बात की सोशियोलॉजी में उसकी बात हो सकती है, साइकोलॉजी में उसकी बात हो सकती है, पीएसआईआर में ये एंगल नहीं आएगा, but we have been taking lot of very important elements from PSIR perspective also. जैसे एंथ्रोपोलॉजी में ये अब बात करें कि भाई, अ, Nigeria, if I am not wrong, हाँ नाइजीरिया में जो है देयर इज अ सिटी जहाँ पर यम फ्लोर, जिसको हम हिंदी में कहते हैं, आप जमीकंद कह सकते हो if I am not wrong, yam जो है, यम खाते हैं वहाँ के लोग, तो यम के खाने की वजह से कुछ ऐसे हार्मोन्स के लेवल में चेंजेस आता है जिससे जो है मल्टीपल ओवल्यूशन होता है। मल्टीपल ओवल्यूशन होने के कारण जुड़वा बच्चे होते हैं, या जुड़वा बच्चे होने के कारण आइडेंटिकल ट्विंस का वहाँ पर एक फैशन हो गया है, वहाँ पर एक you know एक तरीके से they are very very famous for that. आप जनरली जब बात करते हैं आइडेंटिकल ट्विंस की तो उसमें क्या होता है, उसके अंदर तो एक सिंगल फर्टिलाइज एक्ट होता है and that it is divided into two, और हाइपर इवोल्यूशन उसको नहीं कहते। सो, एक साइंस का कॉन्सेप्ट भी आ जाता है इसी बहाने, और इसी बहाने सोसाइटी वाली बात भी आ जाती है और सोशल एंगल भी आ जाता है। ये आपको देखने वाली बात है, तो आप इसका एग्जाम्पल रेलिवेंट प्लेस के ऊपर आप दे सकते हैं। दूसरा, मैंने जी जिनपिंग और सीसीपी और इंडिया की जब हम बात करते हैं तो आप कहिए कि, आ, जो जी साहब हैं, जी सर हैं, he wants to be known as a hard task master. Bureaucracy और सिविल सोसाइटी, इनके रोल के बिना China आगे नहीं बढ़ रहा है। China में वो जो सिस्टम है, जो ऑर्डर है, उसको डिसमेंटल नहीं कर रहे हैं, अनलाइक माओ जेडोंग। अगर आप माओ जेडोंग को जाकर देखेंगे, गूगल करिए माओइज्म, आप गूगल करेंगे 4 पॉइंट में आप देखेंगे तो कल्चर रिवोल्यूशन भी आया, उसके अंदर जो है एक्सटर्मिनेशन भी हुए, किलिंग्स भी हुई, लेकिन ऐसा जी नहीं कर रहे हैं। जी एक मिलिट्री स्टेट के एंगल से चीज़ों को बढ़ा रहे हैं, वो यूनिफाई करना चाहते हैं ताइवान के साथ, और इसीलिए ताइवान के ऊपर थ्रेट बढ़ रहा है। अभी कल ही हमने चर्चा की थी कि कैसे इंडिया और ताइवान के रिलेशंस हम और स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। दूसरा, अगर मैं बात करूं विमल जालान सर, विमल जालान सर ने एक बुक लिखी जिसके अंदर उन्होंने बात की कि भाई जो है इंडिया की ग्रोथ ट्रेजेक्टरी में रोल किसका हो, तो उन्होंने पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग की बात की। वही बात जो हम करते हैं कि मैनेजरियल ऑटोनॉमी होनी चाहिए, उनके अंदर एक मार्केट फ्रीडम भी मिलनी चाहिए, उसके बाद उसके अंदर कंपटीशन भी होना चाहिए, उसके बाद जो है पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस के अंदर जो है एक तरीके से फेयरनेस आनी चाहिए, उसका जो वर्किंग सिस्टम है वो लेथार्जिक नहीं होना चाहिए और डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है लोगों में जो इंस्पिरेशन पैदा करती है उस वही सिस्टमिक चेंज को हेल्प करेगी, वही आगे चीज़ों को लेके जाएगी। बाकी अगर हम बात करें इंडियन एक्सप्रेस में तो बहुत ज़्यादा हमें देखने को नहीं मिलता है और हमें इतने आइडियाज़ नहीं मिलते हैं कि हम जो है उनको देखें। IRDAI का ज़रूर मैं आपसे चर्चा करना चाहूँगा कि IRDAI ने कंडीशंस रखी हैं कि कैसे प्राइवेट इक्विटी फंड्स जो है आपकी इंश्योरेंस कंपनीज में पैसा लगा सकते हैं। उसका एक लॉक इन पीरियड भी रखा है उन्होंने, उसके बाद कुछ कंडीशंस भी रखी हैं कि इतना होना चाहिए, इन्वेस्टेबल फंड जो है वो कितने होने चाहिए उसका भी उन्होंने रखा है। तो इसको आप कह लीजिए कि registration of Indian insurance companies act nineteen, twenty twenty two. So foreign investment लाने की चर्चा है कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट इंडिया में आएगा, इसमें फॉरेन इन्वेस्टमेंट आएगा तो इंश्योरेंस का पेनिट्रेशन बढ़ेगा, इंश्योरेंस का पेनिट्रेशन बढ़ेगा तो यानी कि फैमिलीज को फायदा भी होगा और इंडिया का जो हेल्थ केयर सेक्टर है उसके अंदर भी कुछ ना कुछ चेंजेस आएंगे। Insurance sector is a very very important, चाहे लाइफ इंश्योरेंस की बात करें चाहे हम नॉन लाइफ की बात करें, दोनों ही जगह बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी भी सोसाइटी किसी भी कंट्री में जो सोशल सिक्योरिटी है वो इंश्योरेंस से जुड़ी हुई है, तो इसीलिए that is why it is a positive step in that direction. लेकिन इस पर बहुत टेक्निकल क्वेश्चन आने की कोई गुंजाइश नहीं है। अगर मैं वैसे ही अगर आपको पीटी के पॉइंट से चर्चा करूं, अगर आप इंडिया बुक कभी पढ़ते हैं या कोई और स्टेटमेंट आप देखते हैं तो आप देखेंगे 85% जो इंडिया का जो फिस्कल स्पेस है वो 13 स्टेट्स से जुड़ा हुआ है, यानी 13 स्टेट्स इंडिया के 85% जीडीपी को दर्शाते हैं। अगर आप कैपिटल एक्सपेंडिचर की बात करो तो 4.1 लाख करोड़, तो मैं फिगर याद करने की बात नहीं कर रहा, लेकिन आपको आइडिया होना चाहिए कि 13 स्टेट्स तो 85% कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, बाकी यानी कि 13 से ज़्यादा जो स्टेट्स हैं वो तो मात्र 15% कर रहे हैं। तो कौन से स्टेट्स हैं वो, क्यों ऐसा होना चाहिए, ज़्यादा कैसे हो सकते हैं, ऐसा आपके माइंड में चलना चाहिए। मात्र writing down of facts is not going to help, क्योंकि वो तो आपको याद होने ही चाहिए और हो भी जाएंगे नेचुरली। वो prelims निकालने में या एग्जामिनेशन को उसको हेल्प करने में वो नेचुरली हेल्प करेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर मैं बात करूं इसी तरीके से कि भाई आपने जो पीछे के जो, अ, वीडियोस देखे हैं, जो आप कर रहे हैं, उनको आपको दोबारा रिविजिट करना चाहिए, उनको आपको देखना चाहिए कि भाई वो चीज़ें क्या कहना चाह रही हैं, कैसे हो रहे हैं, और जो डिफरेंट डिफरेंट आर्टिकल्स को डिफरेंट डिफरेंट एरियाज को हम कवर कर रहे हैं वो एरियाज भी आपको समझ में आने चाहिए कि ये किस तरीके से बहुत इंपॉर्टेंट है, किस तरीके से। जैसे आज हम अभी हिंदू में जो हम बात करेंगे तो हिंदू में हम देखेंगे कि किस तरीके से वो आर्टिकल जो prelims और mains दोनों को केटर करते हैं उनको हमें करने की हम बात करेंगे। And here it is, I am going to show you right now. I hope it is visible on your screen. तो हम इससे बात करते हैं।
तो हम बात कर रहे हैं कि भाई सबसे पहले तो मैं बात करूंगा जनरल स्टडीज पेपर 3 में इकोनॉमिक्स के पर्सपेक्टिव से, जो बहुत ही अच्छा एक ये ओवरव्यू, एक फैक्ट, फैक्चुअल भी है और इसके अंदर पॉइंट्स भी हैं। हम बात कर रहे हैं कि कैसे, अ, लाइव स्टॉक, लाइव स्टॉक जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लाइव स्टॉक या फिर एग्रीकल्चर के ऊपर जनरल स्टडीज पेपर 3 में क्वेश्चन आना ही आना है। तो इंडिया की जो 5% नेशनल इनकम है या 28% ऑफ जीडीपी जो है एग्रीकल्चर जीडीपी, वो लाइव स्टॉक से आती है। लाइव स्टॉक जो है वो 7% से ज़्यादा ग्रो कर रहा है, फार्मिंग कैपेसिटी भी बढ़ रही है, लेकिन उसके अंदर वुमेन का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है। तो international day of rural women October 15 को मनाया जाता है। तो वुमेन का रोल है ब्रीडिंग में, वेटनरी केयर में, एक्सचेंज सर्विसेज में, ट्रेनिंग में, एक्सेस ऑफ क्रेडिट में, ये सारे पॉइंट्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। ये पॉइंट बनाकर इनको लिखकर अपने आंसर्स में लाने की कोशिश कीजिए at the relevant point. 72% women workers हैं रूरल एरियाज में, और, अ, डेयरी कोऑपरेटिव से लेकर जो है मिल्क मार्केटिंग में उनको अगर हटा दें, मार्केटिंग को अगर हटा दें तो वुमेन का रोल बहुत ही ज़्यादा, अ, खास है, लेकिन वो इतना डिस्कस किया नहीं जाता। 5 मिलियन वुमेन मेंबर्स थी डेयरी कोऑपरेटिव में 2015-16 में, वो अब बढ़कर 5.4 मिलियन हो गई हैं और 31% of total dairy producers cooperative India में जो है वो वुमेन के लिए। तो कितने सारे मैंने आपको डेटा दे दिया, इस डेटा को लेके सोचने से ही आप अगर एक सेकंड सोचेंगे तो आप कितने आंसर्स में उसको लेके आ सकते हैं। तो यानी कि सिग्निफिकेंट क्यों है? सिग्निफिकेंट ये है कि भाई अगर मैं केस स्टडी लूँ, कर्नाटका में एक पुअर पेजेंट वुमेन अपना दिन स्टार्ट करती है, काऊ गोबर इकट्ठा करेंगे, उसके बाद जो है वो काऊ शेड में टाइम करने के बाद, प्रिपरेटरी कुकिंग टास्क करने के बाद, काऊ को मिल्क करने के बाद सारा काम करेंगे, तो आप ये देखिए कि शाम को उनको 4 बज जाते हैं, शाम को 6 भी बज जाते हैं, रात के रात तक पूरा काम करते हैं। तो अपने आप में लाइव स्टॉक रिलेटेड एक्टिविटीज जो उनके पूरे दिन का काम है उसके अंदर मोर देन 3.5 आवर्स हैं। और जबकि, जबकि वुमेन ने जो है उसको इकोनॉमिक एक्टिविटी में उसका गिनाया भी नहीं होगा। तो इसीलिए ऑफिशियल स्टैटिस्टिक्स जो है थोड़ा बहुत मार्जिन ऑफ एरर हो सकता है। वुमेन जो है इकोनॉमिक एक्टिविटी में इन्वॉल्व है, लेकिन वो बता भी नहीं रही है कि वुमेन एक्टिविटी में इन्वॉल्व है। इसी तरह हम कह सकते हैं कि more than 12 million rural women जो है लाइव स्टॉक रेजिंग के अंदर इन्वॉल्व है। तो एम्प्लॉयमेंट और अनएम्प्लॉयमेंट का जो कॉन्सेप्ट है, डिस्गाइज एम्प्लॉयमेंट का जो कॉन्सेप्ट है, वो यहाँ पर आ जाता है। तो अब आप देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि जो ये जो मैं बात आपसे कर रहा हूँ, तो इसका मतलब ये है कि नेशनल जो लाइव स्टॉक पॉलिसी आई थी 2013 में, उसने ये चाहा था कि लाइव स्टॉक प्रोडक्शन और प्रोडक्टिविटी बढ़े। 70% ऑफ लेबर जो लाइव स्टॉक जो है उस वुमेन से आता है, इसीलिए पॉलिसी का एम था एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन। तो नेशनल लाइव स्टॉक मिशन 2014-2015 वो डेवलपमेंट में किया गया लाइव स्टॉक के अवेलेबिलिटी फीड और फॉडर के, जिसके हमने चर्चा 2-4 दिन पहले भी की है, और एक्सटेंशन सर्विसेज देने की बात की है, इंप्रूव फ्लो ऑफ क्रेडिट और लाइव स्टॉक फार्मर्स को जोड़ता है आपस में वो। लेकिन उसको स्कीम्स भी बतानी चाहिए, स्कीम्स और लेके आनी चाहिए, स्टेट गवर्नमेंट्स का फंडिंग को एग्जैक्टली वो होना चाहिए। तो प्रॉब्लम ये है कि पॉलिसी मेकर्स को ऐसी स्कीम लेके आनी चाहिए जिसके अंदर वो वुमेन्स को डायरेक्टली एक स्कीम से जोड़ कर बताएं, ताकि उनकी काउंटिंग भी हो सके और वो एक्सटेंशन सर्विसेज का पार्ट भी बन सकें। एक्सटेंशन सर्विसेज के बिना आप समझ लीजिए कि एग्रीकल्चर सर्विसेज राइज नहीं कर सकती। लाइव स्टॉक फार्मर जो है उनकी ट्रेनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन वुमेन फार्मर्स को बिना इंटीग्रेट किए की चेन से हम आगे नहीं बढ़ सकते। इंफॉर्मेशन मिलनी चाहिए, किसान क्रेडिट कार्ड मिलना चाहिए, उसके अलावा जो है लाइव स्टॉक फार्मर्स को टेक्निकल नॉलेज मिलनी चाहिए ब्रीडिंग और बाकी चीज़ों के ऊपर, और वुमेन को जो है कंपोजिशन और फंक्शन डेयरी बोर्ड्स का अगर पता हो जितना मेल को पता है, तो इससे बहुत चीज़ें आगे हो सकती है। तो कहने का मतलब ये है कि जो डेयरी सेक्टर हो गया या जिन छः सात रिवोल्यूशन की हम बात करते हैं, जब हम कहते हैं कि भाई yellow revolution, blue revolution, you know white revolution, तो उसमें आप वुमेन के एंगल से सोच के देखिए और आपको मेरी बातों का रेलेवेंस समझ में आएगा। अब हम बात करते हैं सेकंड पॉइंट की इंडिया का डेवलप कंट्री अगर 25 साल में बनना है तो इंडिया को चाहिए स्ट्रेटेजिक फंड। यानी स्ट्रेटेजिक फंड का मतलब है कि इंडिया भी आर एन डी के अंदर, इंडिया भी कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज का पैसा से लेकर बाकी चीजें भी एक ऐसे तरीके से लगाए that India is going to have a great deep understanding of research and development, because without research and development हम चीजें आगे नहीं बढ़ा सकते, क्योंकि हमारा जो इकोनॉमिक और नेशनल सिक्योरिटी है वो जुड़ी हुई है जनरल पर्पस टेक्नोलॉजीज से। अब चार टेक्नोलॉजी बैटल ग्राउंड जो है, semiconductor, 5G, revolutions in biology and autonomy, इसको रट लो, इसको लिख लो, क्योंकि ये सारी के सारी मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट से लेके हेल्थ इमरजेंसी से लेके नेचुरल डिजास्टर से लेके ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है, ये अपने आप में बाइनरी सिस्टम्स हैं, उनका डुअल यूज है। तो इंडिया को सेल्फ रिलायंट ही नहीं बनना है, इंडिया को लीडर बनना है, वरना बिना लीडर बनने काम नहीं होने वाला। सो, अब आप जैसे आप टेन मिनट ग्रोसरी डिलीवरी आपने कहा और आपने बाकी चीजें कर दी जो भी है, तो ये लेकिन आंसर क्या इस चीज का है, हॉक आई 360। गूगल करिए व्हाट इज हॉक आई 360, अमेजिंग, आप हैरान रह जाएंगे। इंडिया का क्या सॉल्यूशन है, इंडिया के पास आंसर्स हैं, what Israel is doing, what NATO is doing, क्योंकि वो अभी तक डीप टेक्नोलॉजी के लार्जेस्ट फंडर हैं। इंडिया में वो चीज़ नहीं हो रही है, कटिंग एज टेक्नोलॉजी आने में बहुत टाइम लग जाएगा। तो यानी कि डीआरडीओ हो गया या डिफेंस हो गया, इसरो हो गया, उसको भी जोड़कर आपको देखना पड़ेगा कि कैसे इंडिया डीप टेक को फंडिंग करे। तो इसलिए मैंने बोला चाहे कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, चाहे इसमें सब्सिडी देने की बात हो, चाहे इसके अंदर आईआईटी मुंबई, आईआईटी दिल्ली, आईआईटी खड़गपुर को लिया जाए, चाहे फिर इसके अंदर जीपीएस टेक्नोलॉजी से लेकर बाकी चीज़ों को इंटीग्रेट करके कोई नया सिस्टम बनाया जाए, उसके बिना आप आगे नहीं बढ़ सकते। मात्र, मात्र स्कीम स्टार्ट करने से या फिर सेमीकंडक्टर के लिए सब्सिडी देने से भी या परफॉर्मेंस जो हम बात करते हैं उसको देने से भी काम हो जाए, ऐसा होने वाला नहीं है। प्राइम मिनिस्टर ने आत्मनिर्भर भारत की बात की है, उसमें टाइम लगेगा, लेकिन डीप टेक सिस्टम जो जनरल स्टडीज पेपर थ्री के अंदर जो टॉपिक्स हैं उसको अगर आप इससे लिंक करके देखेंगे तो आपको मेरी बातों का रिलेवेंस समझ में आएगा कि yes this is suppose to be done. तो आपकी अंडरस्टैंडिंग कन्वर्सेशन स्टाइल में होनी चाहिए। आपकी अंडरस्टैंडिंग ऐसे होनी चाहिए कि आपको चीज़ें डायरेक्टली समझ में आए। आपकी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि इंडिया का जो चेंजेस हैं वो आप कैसे पुटअप करेंगे। जैसे अब ग्लोबल हंगर इंडेक्स है, global hunger index, global hunger index तो आपको देखना पड़ेगा कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स में इंडिया 107 नंबर पे 121 में, मतलब कि वो साउथ एशियन कंट्रीज में अफगानिस्तान को छोड़ के बाकी जगह से हमारा पत्ता साफ है। कॉम्प्रिहेंसिव टूल है। अब पीटी में ये भी पूछा जा सकता है ग्लोबल हंगर इंडेक्स को बनाने के जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो क्या हैं। जैसे ये आ चुका है पीटी में, under nourishment, child stunting, child wasting and child mortality, बस इतना ही था। ये चार वर्ड अगर आपको एग्जैक्टली पता है तो ये क्वेश्चन आपका ठीक होना ही होना है। अब दोबारा नहीं आएगा कि कंट्री जो है फाइव कैटेगरी में डिवाइड हुए तो भाई उसमें आप क्या हो। तो जीएचआई जो होता है स्कोर, ऐसे ही बाकी सारे इंडेक्स और आपको इंडिकेटर्स पता होने चाहिए, इतना काफी है। लेकिन आपको इंडिया का लॉजिक ही नहीं पता होना चाहिए कि ऐसा क्यों है, इंडिया कैसे ठीक हो सकती है, ये भी आपको पता होना चाहिए। अंडर न्यूरिशमेंट और उसके बाद chronic deficiency of dietary energy intake, ये सारी चीजें चेंज हो रही हैं, लेकिन फिर भी इंडिया इतना अंडर न्यूरिश्ड क्यों है। इंडिया ने इंप्रूवमेंट दिखाया है चाइल्ड स्टंटिंग में, जो कि अब 35% तक पहुंच गया 38 से, और चाइल्ड मोर्टेलिटी में भी ड्रॉप हुआ है 4.46 से 3.3 तक पहुंच गया है। लेकिन ओवरऑल इंडिया का जो वर्जनिंग हुआ है जीएचआई स्कोर, वो आप लगा लीजिए कि उसके पीछे भी कारण है, डिफरेंट नहीं हो पाया है। सो, अगर आप स्कोर को कंपेयर करेंगे 2000, 2007, 2014 या 3 सालों से, तो आपको पता चलेगा कि इंडिया जो है मतलब कोशिश कर रहा है, लेकिन because of the huge population, because of the huge population burden, और, और अगर आप गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का स्टैंड देखेंगे तो then it wants to say कि इसका जो कॉम्प्रिहेंसिव चेकिंग वे है, जीएचआई जो अपने को क्लेम करता है, it is not reflecting the true thing at the, you know grass root level. क्योंकि इंडिया का जो चाइल्ड वेस्टिंग रेट है, यानी low height for low weight for height, वो 19.3% है, यानी it is, it is worst, it is highest for any country in the world. तो इस वजह से इंडिया का, जैसे मैंने कहा, लार्ज पॉपुलेशन की वजह से और इस बात की वजह से इंडिया का स्कोर जो है वो बहुत डाउन हो जाता है, and that is really really you know really really problematic for India. तो ये फैक्टर्स आपको बनाने हैं, ये आइडियाज आपको देखने हैं, ये चीजें आपको समझनी है कि भाई इनको करें कैसे, इनको देखें कैसे, मैं इसमें क्या रोल प्ले करूं। आपको बार-बार सोचना है कि भाई मैं कैसे पॉइंट्स को बनाऊं, उनको रिवाइज किस, किस तरीके से करूं, और आप अपने रियल और आप रेलेवेंट क्वेश्चंस को मुझसे पूछ सकते हैं, क्योंकि मात्र सिर्फ पढ़ने से तो कुछ नहीं होने वाला। You have to become smart, you have to become a top notch person, so that you are having a relevant and a key access to ideas. बिना उसके पैशन के, बिना लड़ाई के, पॉजिटिव लड़ाई के काम होना मुश्किल होता है, क्योंकि जो दिखता है वो होता नहीं है।
अगर मैं बात करूं बिजनेस स्टैंडर्ड में, और अगर हम बात करें एक पीटी फैक्ट्स के एंगल से ही, तो पीटी के एंगल से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया यानी कि हमारे जो ऑनरेबल सिविल ऑनरेबल हमारे जो एक फाइनेंस मिनिस्टर हैं, उन्होंने बोला यूएस में कि भाई India is ready to help everybody with their open source network for digital public goods and application programming interface, जिसको कहते हैं India Stack. उन्होंने कहा India Stack जो है कोई भी यूज करे, हमें कोई दिक्कत नहीं है। हमने ग्लोबल बेंचमार्क भी बनाया है पेमेंट डिजिटाइजेशन में यूनाइटेड पेमेंट्स इंटरफेस से, तो इंडिया उसको सपोर्ट, इंडिया उसके लिए जो है एनपीसीआई के अम्ब्रेला के अंदर जो ये सारे सारे ऐप्स हैं उसके लिए इंडिया जो है वर्ल्ड में सबको सपोर्ट करने को तैयार है। तो ये जो जो India Stack है ये पीटी के लिए एक इम्पॉर्टेंट छोटा सा एलिमेंट हो सकता है जो आपको ध्यान देना चाहिए, जो आपको पता भी होना चाहिए। Next, if I take up the next idea from the next important newspaper, which is going to help us in understanding more facts, and then we will be talking about something on environment also, because environment का prelims के अंदर बहुत ही important role है और उसका कोई एक standard source हमें नहीं मिलता है। So we try to inculcate ideas. We will be doing another series also on different different topics. You please do look into it. लेकिन जैसा मैंने कहा कि ये सिर्फ एक एलिमेंट है, सारे एलिमेंट नहीं है। सारे एलिमेंट तो आपके फोकस्ड और कॉन्सेंट्रेटेड अप्रोच से ही आपके सामने आ सकते हैं, which for that you can always join us, you can always ask, you can always discuss, and then you can become part of the journey towards success, which is definitely boring and definitely not easy. So if I am taking up another important point, see this is here. अगर मैं आपसे बात करूं, अगर मैं आपसे चर्चा करूं, यस, तो पावर ओवर एनिमल्स की अगर हम बात करते हैं तो ये बहुत ही अपने आप में एक वाजिब चीज़ नहीं है इंडिया के लिए, खासकर अगर हम बात करें India is a diversity hotspot. तो प्रोफेसर साहब ने बात किया तो anthropocene, anthropocene non human animals के लिए क्या है? तो ह्यूमन लेड ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है अर्थ के अंदर, एक्सट्रीमली सिग्निफिकेंट है, इनडायरेक्ट चीज़ें चेंज हो रही हैं, तो इसीलिए जो है लार्ज एनिमल्स थे, जैसे अफ्रीकन अमेरिकन बिसन था, वो बहुत पहले था लेकिन अब कुछ नहीं रह गया। एशिया में जो लार्ज हर्ड ऑफ एनिमल्स की बात करोगे तो वो गजेल है, एंटीलॉप है, वो भी डिक्लाइन हो गए थे। तो जॉन एफ रिचर्ड्स की बुक थी नाइनटीन नाइंटीज़ में, द वर्ल्ड हंट, जिन्होंने 1500 से 1800 के अंदर शो किया कि भाई हंटिंग जो है मैकेनाइज्ड हो गई, ग्लोबल हो गई, और बाय नाइनटीन फिफ्टीज जो है बहुत सारे सी एनिमल्स, बहुत सारे एनिमल्स जो है एक्सटिंक्ट हो गए। That I agree, that is true. Indirect impact भी हुए, एग्रीकल्चर लैंड बढ़ता चला गया, इंडस्ट्री भी जो है बढ़ती चली गई, बाद में एग्रीकल्चर लैंड थोड़ा कम हो रहा है। तो ह्यूमन का जो इन्वायरमेंट के ऊपर फुटप्रिंट है वो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद मल्टीप्लाई होता चला गया। लेकिन सिर्फ इंडियन कल्चर ही नहीं, बाकी भी बहुत सारे कल्चर्स हैं जो कि एनिमल लाइफ से एकदम क्लोजली जुड़े हुए थे। जैसे यहाँ नीचे अगर आप फोटोग्राफ में देखेंगे डॉल्फिन, तो डॉल्फिन जो है वो अपनी इंटेलिजेंस और जॉयफुल स्पिरिट के लिए जानी जाती है, लेकिन अभी इंडेंजर्ड स्पीसीज हो गई है। केमिकल, प्लास्टिक, नॉइज पोल्यूशन और इवन फिशिंग ट्रॉलर्स जो होते हैं उनकी वजह से उनको बहुत अधिक खतरा है। तो यानी कि यानी कि आप कह लीजिए सेकेंड वर्ल्ड वॉर के अंदर यहाँ तक कि एनिमल्स को यूज़ किया गया था और ईस्ट एशिया के अंदर तो मोर देन 3000 एलिमेंट्स थे जो कि म्यांमार और इंडिया वाले जोन में थे। हॉर्स भी बहुत क्रूशियल था जब तक रेलवे और कार नहीं आई, तो हॉर्स बॉर्न, हॉर्स तो इंडिया के लिए बहुत ही क्रूशियल रहा है। तो हॉर्स बॉर्न जो चीज़ें हैं, UPSC हिस्ट्री में पूछ भी चुका है आपसे कि भाई इवन इंडस वैली सिविलाइजेशन में हॉर्स था कि नहीं था। तो कंट्रोल ऑफ हॉर्सेज आ गया। फिर साउथ एशिया की बात करते हैं, नाइनटीन सेवेंटीज़ में ड्रॉट पावर बफेलो की थी, बफेलो की धीरे धीरे खत्म होती चलेगी। फिर ट्रैक्टर आ गया और ट्रैक्टर के बाद जो है अब आप देखेंगे कि चीज़ें और धीरे धीरे चेंज हो रही हैं। एलिफेंट जो है पहले नाइनटीन और ट्वेंटी सेंचुरी में गोंडवाना, सेंट्रल इंडिया, छत्तीसगढ़ का जो अभी जोन है वहाँ पर बहुत ज़्यादा थे। रिट्रीटिंग स्पेस था, इकोलॉजी बहुत अमेजिंग थी, यानी डकैत और टाइगर साथ ही में रहते थे। लेकिन अब चीज़ें बदल गई हैं। तो एलिफेंट टास्क फोर्स बना 2010 में। पीटी के लिए आपको बता दूं, एलिफेंट जो है ह्यूमन बीइंग से ह्यूमन बीइंग्स उन्हें मारते थे और ह्यूमन बीइंग्स को एलिफेंट भी मारते थे। तो इसके लिए हमने जो है एनिमल ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट को कम करने के लिए इन चीज़ों की तरफ ध्यान देना शुरू किया। आपको सारे के सारे जो लॉज हैं उनके साल भी आपको पता होने चाहिए, that is very very important. तो अब आप देखिए एटीन सेंचुरी में जैसा मैंने कहा कि मिलियंस ऑफ बिसन्स जो नॉर्थ अमेरिका में रोम करते थे वो उन्होंने मार दिए गए और इंडिजिनस ट्राइब्स को पावरलेस कर दिया गया एक तरीके से, आप आप समझ लीजिए। अब रिवाइवल की जब हम बात करते हैं तो सिंपली जो है बहुत ही मुश्किल टास्क है। पीटी के एंगल से अगर मैं बोलूं आपको, जैसे मैंने बोला कि elephants elephants are you know they are the one who find underground water sources को भी ढूंढ लेते हैं, लार्ज सीड्स को भी डिस्पर्स करते हैं और उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड को हटाने में मदद करते हैं। और उनके जो ट्रैक्स होते हैं एलिफेंट्स के, उसमें जो है फ्रॉग्स और टैडपोल्स को भी मौका मिलता है कि वो भी सर्वाइव करें, उनके भी लिविंग हैबिटेट बढ़ते हैं। सिमिलरली बीज, 90% जो सारे प्लांट्स हैं अर्थ के ऊपर वो क्रॉस पॉलिनेशन जो उनमें होता है वो बीज के द्वारा ही होता है। फ्लावर से फ्लावर पे जाती हैं, सर्च करती हैं, जैसे हम भी फूल से फूल पे पढ़ाई में जा रहे हैं। ओके, यानी कि एक बाइट पर three bites of human being वो खाना जो है हमें एक्चुअली बी से ही मिल रहा है। शार्क्स शार्क्स सीज को हेल्दी रखते हैं, वो गार्ड करते हैं की रिसोर्सेज को, और शार्क जो है वो स्मॉलर एनिमल्स को प्रिवेंट करते हैं। Over grazing of sea grass, हमने कल ही चर्चा की थी सी ग्रास के ऊपर, जिसमें डुगोंग की बात हो रही थी, डुगोंग या सी काउ जिसको हम बोलते हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये मैंने दूसरा एग्जाम्पल आपको दिया। दूसरा आपको मैं बताऊं ईगर बीवर, ईगर बीवर यानी रिवर इकोसिस्टम जो है वो बीवर्स चाहिए उनको, जो डैम्स बनाते हैं ओल्ड ट्रीज के द्वारा। तो यंग और ओल्ड ट्रीज जो है अबंडेंटली ग्रो करते हैं, डैम्स के वहाँ से चैनल बन जाते हैं, वेटलैंड बन जाते हैं, जहाँ पे एनिमल और प्लांट साथ में सर्वाइव कर लेते हैं। जंगल बुक 1894 में लिखी गई थी, बनाई गई थी, सोची गई थी। उसमें बघीरा एक ब्लैक पैंथर होता है, वो एक प्रोटेक्टिव फिगर होता है मोगली का। बचपन में आपने भी देखा होगा बघीरा को, तो ह्यूमन चाइल्ड जंगल में खो जाता है तो मोगली को कॉन्स्टेंटली एग्रेसिव लायन शेर खान से बचाने की कोशिश करता है। तो बघीरा जो है वो बच्चे को सर्वाइव करना सिखाता है। फाइनली जब मोगली ह्यूमन सिविलाइजेशन में लौट जाता है तो पैंथर जो है वो रोता है और वो बघीरा के, बघीरा जो है आप कह सकते हैं कि मोगली के लिए बहुत दुखी होता है। 1926 में एक book I, Winnie the Pooh, simply bear who honey को जो बहुत पसंद करता था, और वो जो एक मतलब ग्लूमी डोंकी होता है, एक शाई पिगलेट होती है, एक वाइज आउल होता है, एक, एक और एक रैबिट होता है। ये अगर आप गूगल करेंगे तो इस पर आपको अभी भी कार्टून मिल जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें की गई हैं। 100 एक वुड में रहने की बात थी, लेकिन कैरेक्टर्स जो हैं वो इस तरीके से बनाए गए हैं कि वो एनवायरनमेंट को प्रमोट करें। ये चीज़ें, ये एग्जाम्पल्स इसलिए हैं कि आप फ्यूचर जनरेशन भी इस बारे में सोच सके। Similarly Moby Dick, most memorable tales हैं ये वीर, ये वेल्स की हैं, जो कि 1851 में लिखी गई थी कि वेलिंग शिप जो है वो परसुएट कर रहा था एक वाइट स्पर्म मेल को, और जो है 90 फीट से ज़्यादा है और ओशियन वेसल्स को भी डिस्ट्रॉय करते हैं। लेकिन बुक प्रेजेंट करती है कि वेलिंग सी फेयरर्स कैसे वॉरियर्स हैं वो, और कैसे करके वो चीज़ें करते हैं। तो पॉइंट ये है कि आ, हमें देखना पड़ेगा कि चीज़ें हो कैसे रही हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ हमारे सामने एग्जांपल फ्लेमिंगो का है। फ्लेमिंगो अपने फ्लेम्बोयंस के कारण फ्लेमिंगो कहला जाते हैं, लेकिन जैसे ही वेटलैंड्स और उनके नेस्टिंग एरियाज और फॉरेजिंग एरियाज ख़त्म हो रहे हैं, अब ये बर्ड जो है कम्प्लीटली वनरेबल हो चुके हैं। आप इंडिया में देखिए कहाँ कहाँ पर फ्लेमिंगोज मिलते हैं, आपको चीज़ें समझ में आएंगी। सिर्फ आपकी एरिया पे और सिर्फ एक मोस्ट कॉमन एरिया पे फोकस मत कीजिए, आप सोचिए ये चीज़ें कहाँ हो सकती हैं, कैसे हो सकती हैं। तो ये मैंने आपसे चर्चा की एनवायरनमेंट की, ये मैंने आपसे चर्चा की कि आपको समझना है कि चीज़ें कैसे होनी चाहिए। अब मैं छोटी सी बात करूंगा। पहली बात तो मैं करूंगा कि आज का कोट क्या है। तो quote is saying peace and justice are two sides of the same coin. Peace and justice are the two sides of the same coin. अब अगर मैं बात करूं कि इंडिया के जजेस जो इतनी छुट्टियां लेते हैं, जिनको कहा था कि vacation, vaccination, vaccination I am saying लिया है वैक्सीनेशन उन्होंने, लेकिन वेकेशंस लेने की क्या जरूरत है। डेली लाइफ अगर आप जज की बात करेंगे, सुप्रीम कोर्ट के जज की, तो 190 डेज वो काम करते हैं और हाई कोर्ट 210 दिन काम करते हैं, जबकि US supreme court on an average सिर्फ जो है 6 दिन काम करते हैं महीने में, जबकि हाई कोर्ट ऑफ ऑस्ट्रेलिया जो है आर्गुमेंट्स हियर करते हैं 2 दिन या 2 वीक्स मुझे कहना चाहिए पूरे महीने में। इवन यूके के जो सुप्रीम कोर्ट है वो भी टेक्निकली जो है कम वेकेशन लेते हैं, लेकिन वो बैठते ही सिर्फ जो है आप कह लीजिए 4 स्पेसिफिक टर्म्स के लिए और जो कि लिटिगेंट्स फाइल करते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल जजेस इन इंडिया में, जो कॉन्स्टिट्यूशनल जजेस हैं इंडिया में, उनकी लाइफ बिल्कुल टोटली डिफरेंट है। उन्हें जो है अपने उसके लिए घंटों पहले तैयार होना पड़ता है, उसके बाद जो है डेली शेड्यूल हियरिंग की होती है, और जज जो है मंडे को जब आते हैं तो तकरीबन 50 से 60 नए केस लिस्टेड होते हैं, तो हर केस के लिए वो अगर मिनिमम 20 मिनट्स भी लेके करेंगे तो आप सोचिए कितना टाइम लग जाएगा।
साथ में वो जो है सारा का सारा डिक्टेट कराते हैं ऑर्डर्स को। उसके बाद जो है जब वो एडजर्न कर देते हैं किसी केस को तो उसके बाद उसकी सारी की सारी वहाँ तक की जो प्रोसीडिंग्स हैं, पूरा लेंदी जो प्लीडिंग्स हैं या रिटन सबमिशंस हैं और उसके बाद रिसर्च क्वेश्चंस हैं, सबको सब पॉन्डर करके सोशल उसके इम्पैक्ट रेमिफिकेशन सब सोचकर सब देखकर तब वो कहीं जाकर किसी चीज़ को आगे ले पाते हैं। इसीलिए वो शाम को भी देर तक बैठते हैं, वीकेंड्स में भी बैठते हैं, लीगल ड्यूटीज़ के अलावा बाकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव ड्यूटीज़ हैं उनको भी पूरा करते हैं। तो इसीलिए एवरेज डिस्पोजेबल केसेस जो सुप्रीम कोर्ट के हैं वो अब जो है बहुत आगे बढ़ गया। लॉ कमीशन 1987 में रिकमेंड किया था कि भाई 107 टोटल जज होने चाहिए पर मिलियन पॉपुलेशन में 2000 तक। ये बेंचमार्क यूएस का तो 1981 में ही आ गया था और हमारा देखिए, हमारा अभी तक नहीं आया है। 2002 में सुप्रीम कोर्ट ने वर्डिक्ट दिया कि भाई सुप्रीम कोर्ट जजेस की स्ट्रेंथ जो है वो, वो 10.5 से 13 जजेस पर मिलियन पॉपुलेशन तक पहुंचा दीजिए या 50 जजेस को कर दीजिए पर मिलियन 5 साल में, लेकिन आज तक हो क्या पाया है। अभी 2018 को अगर हम डेटा की बात करें तो इंडिया में 18 जजेस हैं पर मिलियन, यानी 10 लाख लोगों पे 18 जज हैं। तो आप सोचिए सिविल सर्विसेज से भी ज़्यादा सेक्रेड और ज़्यादा ज़्यादा <laughs> आई थिंक ज़्यादा कूल और ज़्यादा पैशनेट एरिया हुआ ये। तो फ्रैक्शन बहुत आ, आ, मतलब फ्रैक्शन नंबर है जितना चाहिए उसके अलावा। और सुप्रीम कोर्ट आज की डेट में कितने सारे केसेस को डील करता है, इंक्रीज फाइलिंग हो चुकी है, पॉपुलेशन बढ़ चुकी है। उसके बाद जो है अब आप डिजिटाइजेशन और लाइव स्ट्रीमिंग की बात करते हैं वो भी आ चुका है। मलिमत कमेटी की रिपोर्ट आई, उन्होंने बोला कि भाई न्यूमेरिकल स्ट्रेंथ बढ़ाई जजेस का, तो लेकिन ऐसा अभी हो नहीं पाया है। और वेकेशंस को रिड्यूस करने की बात की, लेकिन आप देख लीजिए कि ये रिपोर्ट जो है सेलेक्टिवली नहीं पढ़ी जानी चाहिए, इनका एक ओवरव्यू लेना चाहिए कि वाकई छुट्टियां उनको मिलनी चाहिए कि नहीं मिलनी चाहिए। तो जो लिंक है हॉलीडेज का और जुडिशियल डिले का वो एकदम ऐसा नहीं है जैसा होना जैसा दिखाई देता है। सिंपली टारगेटिंग वेकेशंस और विदाउट एड्रेसिंग अदर इश्यूज तो हमें कोई सॉल्यूशन नहीं मिलेगा, ऐसा हम कह सकते हैं। मूविंग फर्दर टू अंडरस्टैंड कि जो आगे और क्या हमने इम्पोर्टेंट एरिया को हम पकड़ सकते हैं ताकि हमारी अंडरस्टैंडिंग क्रूशियल एरियाज की डेवलप हो और साथ में हम खुद में क्षमता डेवलप कर सकें हम जो चीज़ों को लेना चाहते हैं। बिजनेस लाइन, तो बिजनेस लाइन में हम देखते हैं कि 15 अक्टूबर में ऐसा क्या है जो हमें एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से हेल्प करेगा। पहला न्यूज आइटम है, मैं आपसे बोल देता हूं जब तक ये स्क्रीन पे और क्लैरिटी से आते हैं कि भाई जो कोलार गोल्ड माइंस हैं उसमें जो है सरकार बोलती है कि हम जो है आ, गोल्ड और सारी चीज़ों को एक्सट्रैक्ट करेंगे। देखिए आपके सामने आ चुका है, गोल्ड ऑक्शंस करेंगे और उसके बाद जो है ह्यूज रिजर्व्स की बात करें तो यानी नॉन फेरस जो मटेरियल टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट सेंटर है, आर एन डी आर्म है जो मिनिस्ट्री ऑफ माइंस की, वो कहते हैं कि कोलार से गोल्ड और मिनरल जैसे पैलेडियम और रोडियम वो हमें तीस हजार करोड़ रुपए तक दे सकता है। तो कोलार डिस्ट्रिक्ट में जो माइंस हैं they are owned by Bharat Gold Mines Limited. Huge उसकी बात करते हैं कि वो मिनरल्स वहाँ पर हैं और जो बॉडी है उसको कहते हैं आप mineral exploration and consultancy limited, जिसको पहले कहते थे मिनरल एक्सप्लोरेशन कॉर्पोरेशन लिमिटेड। तो आ, बात यह है कि उसको प्रॉपरली यूटिलाइज करने की बात है, उसको समझने की बात है। सेंटर और स्टेट का इसके अंदर बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। रेल कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है, इंडस्ट्रियल हब है और इस पर एक डिटेल रिपोर्ट बनाई गई तो कमेटी चाहती है कि इसको ऐसा किया जाए। So that is a wonderful news item. आप उसके हिसाब से देख सकते हैं कि और क्या ऐसा होगा जो इस इकोसिस्टम को या इस you know environment को प्रमोट करने में हेल्प कर सकता है। ऑलरेडी मैं चर्चा कर चुका हूं, लेकिन फिर भी मैं आपसे एक सेकंड के लिए बात कर सकता हूं कि सी ए आर एफ अगर आपको याद आता है, crypto asset reporting framework, OECD ने ड्राफ्ट बनाया, इंडिया ने उसको ज्वाइन करने की बात की और बात यह है कि क्रिप्टो करेंसीज का जो जो डीरेगुलेटेड, जो उनका डिसेंट्रलाइज्ड, जो उनका एनोनिमस, जो उनका सोवरेन नेशंस और सोवरेन बॉडीज और इवन आरबीआई के अंदर जो कंट्रोल नहीं है, उसको कैसे लाया जाए थोड़े हद तक। इसीलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने तो अगर आप बजट को देखेंगे तो उसको टैक्सेशन के जोन में लाने की बात भी की है और लाए हैं। तो टैक्स जुरिस्डिक्शन के कारण, बाकी मॉडल रूल्स के कारण, ताकि anti national, anti anti you know peace activities यानी टेररिज्म, मनी लॉन्ड्रिंग और बाकी जो चीज़ें उनको भी रोका जा सके, इसके लिए सरकार ने बहुत कोशिश कर रही है और एक नया सिस्टम निकल के आ रहा है। अदरवाइज ये चीज़ें हो ही नहीं पाएंगी। अगर मैं बात करूं इसके अलावा, अगर एक चर्चा मैं और करूं और मैं देखूं कि how to really understand the role of aviation, अगर आज की डेट में हम बात करें एविएशन सेक्टर की, तो 90 इयर्स हो चुके हैं। जेआरडी टाटा सर ने फर्स्ट लाइसेंस कमर्शियल पायलट जो थे 15 अक्टूबर को उनको 90 इयर्स हो चुके हैं और वो पहले टाटा एयर सर्विसेज कहलाती थी, कराची से बॉम्बे पहली फ्लाइट गई थी। और उसके बाद जो है वो प्लेन का नाम था डेहाविल एंड पुस्मॉथ एयरक्राफ्ट, जिसमें दो पैसेंजर्स थे, दो पैसेंजर सीट थी और उसने सिर्फ मेल गई थी। 1932 में मॉडेस्ट बिगनिंग हुई थी इस बात की, सबसे पहले आप कह सकते हैं 1932 में, और उसके बाद हमने लगातार प्रोग्रेस करते चले गए। 1994 में डीरेगुलेशन हो गया। अगर मैं आपको इवोल्यूशन की बात करूं, आज की डेट में 182 मिलियन पैसेंजर्स है। अभी मैं पढ़ रहा था कि दिल्ली दुबई एंड मुंबई दुबई जो है top 10 busy, uh, you know, uh, airline या एयर फ्लाइट्स में वो आ जाता है। लेकिन अगले 10 सालों में क्या होने वाला है? इंडिया का ग्लोबल इकोनॉमिक लीग में राइज हो रहा है, इंडिया वेल्दियर हो रहा है, एयर ट्रैवल बढ़ रहा है, उड़ान स्कीम भी आप देख सकते हैं, सुपर कनेक्टर हो रहा है। 30% ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन जो है वो इंडिया के 5 घंटों में रहती है। और उड़ान स्कीम जैसे मैंने कहा उड़े देश का आम नागरिक, वो डोमेस्टिक रूट्स को भी कवर कर रही है, इसलिए diaspora, diversity, tourism, culture and religion, इन पे भी फोकस आ रहा है। लेकिन अगर मैं बात करूं एविएशन में कि भाई कोई लोकेशन अर्थ पे मोर एक्साइटिंग नहीं है इंडिया के अलावा, वो इसके लिए कि इंडिया एक सिग्निफिकेंट प्लेयर बनने जा रहा है वर्ल्ड एविएशन में in the next decade, because demographic dividend है, एजुकेशन है, ट्रेनिंग सिस्टम है। ये बात और है कि आज ही हमने पढ़ा था केदारनाथ में जैसे एक हेलीकॉप्टर क्रैश हो गया, तो रेगुलेशन की बात करें, सेफ्टी की बात करें, ट्रेनिंग की बात करें, अवेयरनेस की बात करें, वहाँ हम अपने आप को हमें वर्ल्ड क्लास बनाना है। ग्लोबल मेंटेनेंस, रिपेयर और ओवरऑल सेंटर का हब बन सकते हैं, उसके लिए अडानी साहब ने एक डील भी अभी भी की है। सर हम वर्ल्ड की एयरलाइंस को सर्विस कर सकते हैं, मैन्युफैक्चरिंग लोकेशंस बन सकते हैं, हाईटेक एविएशन कंपोनेंट्स को हम वो कर सकते हैं, hospitality, technological power, innovation, capital and ambition, इसकी वजह से हम नंबर 1 बन सकते हैं। यही लेगेसी को लाना होगा, यही सोचने वाली बात होगी। तो ये एक बहुत ही ऐसे की पॉइंट्स हैं जो आपको शायद पता भी हों, लेकिन इनको ठीक से अगर पुटअप किया जाए तो उससे बहुत अधिक फर्क पड़ता है। And that is how it brings you know clarity of thought, it brings happiness, it brings understanding, और वो आपको हेल्प करती है अंडरस्टैंड करने में कि कैसे अपने एग्जाम को, कैसे हम अपने डेली उसको you know recognise करें, कैसे हम उसको संभालें। So with this point I wind up this lesson and I am going to see you soon tomorrow with the next lesson in which we will be talking of further developments. We are not going, not going to repeat anything. I'm going to create questions to you. I'm going to create a base for you and then take it further, who come back and join and understand the key idea. So please do like, share and subscribe our channel. Wishing you all the best, raising relevant points, connecting them with the static part, including NCERTs. And जब हम देखते हैं कि आप किस दिशा में आगे बढ़ते हैं और कैसे आप सक्सेस की तरफ जाते हैं, because there are no shortcuts. Thank you very much.